साप देखते ही अर किसी के सांसे फूल जाती है और खासकर जब कोगबरा साप हो तब सांस फूल न तैह है लेकिन एक युवक जो भी हमारी साथ है हम आज उसको बताते हैं कि वो किस तरीके से लाइव साप पकड़ने का जो दमखों है वो दिखा रहे हैं जहां पर भी बाड़मेर में साप दिखाई दे इनको सूचना मिलनी चाहिए और यह वहाँ जाकर उस साप को पकड़ कर लोगों को बचाने का यह पुनितकारी कर रहे हैं दीपक सेन इनका नाम है करीब 18-19 साल इनके उमर है और आप देख सकते हैं कि एक जगह साप की सूचना इनको मिली थी और उसके बाद यह तत्काल वहाँ पर पहुँचे और उनने साप को पकड़ा है अब हम इनसे बात करेंगे और जानने का यह प्रियास करेंगे कि आखिर इस किंग कोब्रा को पकड़ने का जो यह इनका हुनर है इससे वो अब तक कितनी साप पकड़ चुके है और उनको कितना भाय लगता है जब साप उनके सामने हो यह जो साप है इसकी करीब 5-4-5 फिट जो इसकी लंबाई है और बहुत जहरी रह साप है यह और डीपक अभी थोड़ी देर बाई इसको एक जो डबा है उसके अंदे डाल देंगे और उसके बाद इसको ऐसी जगह जंगल में छोड़ देंगे जहां पर कोई आसपास आता नहीं हो किसी इनसानी जो व्यक्ति है, इनसान जो है उनको या नुकसान न पहुंचा दे डीपक पहले तो आप इस साप को अंदे डाली ताकि हम आपसे बातचीत कर पाएं क्योंकि साप से बड़ा भायर लगता है हर किसी को हमे भी लगता है और आपको भी लगता है तो किस तरी किसी यह देखिए आप सांप को इनों ने पकड़ लिया है और हम अभी इन से बात करेंगे और जाननी का प्रयास करेंगे कि आखिर सांप को पकड़ना कितना मुश्किल होता है क्योंकि हर किसी को डर लगता है यह सांप काफी बड़ा भी ह जी यह साफ जो ब्लेक कोपरा है यह अपने आपको बड़ा साबीत करने के लिए लोगों को डराने के लिए अपनी जो मोटाई है उसको और फुलाता अपनी सास फुलाता जिसे की यह लोगों को डहराता है यह मतलब इसके पास लड़ने की ताकत है यह दूसरे सांपों की तरह भागताथल के हमेशा बैड़ जाता है लगता है और डरावना लगता है अपने को तो यह आपने सीख वह से साप तो यह कोब्रा साफ को पकड़ना बड़ा मुचकिल होता है लोग डरती भी गोबने लगता अतो की अधिक्न जी मैंने इसका प्रशिक्षन लिया है से तो उद्यपूर में जब मैं छोटा था तब मैं डिस्कवरी पे देखा करता था कि जो फोरेंटर लोग है वो इस मलब जो सांपों को बहुत आसानी से पकड़ लेते हैं तो मैं भी सोता था कि मैं भी कभी सिखने जाऊंगा तो मैंने के पास गया और उन्होंने मुझे पूछा कि बताऊ क्या हुआ तो मैंने पूछा कि सर मेरे को भी सांपड़ना सिखना है तो उन्होंनुन पूछा कि तुम सांपड़ना क्यों चाटे हैं तो मेरे सामने बूस सारे लोग है जो सा प्रश reminds sagte और मैं कुछ भी नहीं कर पाता त और इससे पहले मैंने तीन साल तक उदयपूर में सीखा है, चमन जी के साथ, जिनके साथ मैंने ऐसे से गातक रेस्क्यू किया है, कुवे में उतरना और इस तरह से तालाबो में, नालियों में, इस तरह से मैंने रेस्क्यू किया है, और मुझे उन्होंने, मनलग उनको में धन जब सुनते हैं कि बहुत जहरीला होता है उसा काटा हुआ के पानी नहीं मांगता है जी जब मैंने फर्स टाइम मुझे लब बारिश का टाइम था तो मैं फर्स टाइम साफ पकड़ने के लिए जाने वाला ता चमन जी के साथ तो मैं उनके साथ जब गया तो मुझे देखते मुझे आफ पास- captivate टो मेरे गूरुजी ने सबसे बड़े जो बात कि ऑमने बोला है की पकड़ने से जज़दा कि देख देख के ृशXT कि कि रती मृशू मेंट' सिखो कारता है किस तरह से काट स्थाव बखना machinery को तो उन्हें मेरे को उसस तरह से उन्हों मैं समझाते रहते ते ऐसा नहीं करना, ऐसा नहीं करना. अब साप जब आप पकड़ते हैं तो उस वक्त क्या सोचते हैं कि कहीं नहीं थोड़ी बहुत गल्ती हो गई. तो जान से ब्याद दो सकते हैं. जी मेरे जो सबसे बड़ा सवाल करूँगा, मैंनलब जो मेरा जवाब हो गए यह है कि जहां पर दुनिया के कदम रुख जाते हैं, वहां पर हम आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि साप देखके हर को ही डर जाता है, तो हम लोग यह सोते हैं कि एक तो हमने लोगों को बचाना है, दूसरा उससे बड़ा जो हमारा जो मोटिवेटर मलब जो रहता है वो है कि साप को बचाना है, क्योंकि साप मलब लोग साप को मार देंगे, ठीके, तो कैसे भी हो, क्योंकि अगर कई चला गया ऐसे, तो लोग उसको मार देंगे साप को, तो हम सोते हैं कि हमने बचाना है, तो हम उसके लिए पूरी मेनद करते हैं, अगर पत्थर अगेरा के नीचे भी चला जाता है, लकडियों के पीछे चला जाता है, तो हम उसको हटाते हैं। हम कई बार पढ़ते हैं कि सारे जो सांप होते हैं वो जहरी लेने हैं। जी सत्य कहा आपने, भारत में हम नॉर्मली मानते हैं कि चार प्रकार की जो सांप हैं वो जहरी ले होते हैं। आप ये भी आपसे जाना चाहेंगे कि जब सांप को जो कोई देखता है, वो उसको तत्काल सबसे पहले उसको दिवाग में आता है कि पत्थर हो, लाठी हो पर सबसे पहले उसको मारें। आप क्या संदिश देना चाहें। जी मैं कहना चाहूँगा कि आप जितना कोशिश करें, लगबग सांप से 10 फुट की दूरी बनाके उसको देखें। आप यसी कोई अरकत नी करें कि जिसकी वज़े से वो आपकी तरफ अटेक करें। क्योंकि आप जैसे अगर आप भी हुए, कोई आपको बार-बार थपड मारेगा तो आप क्या करेंगे। वैसे आप सांप को बार-बार लकडी से पत्थर से इस तरह से डराते हो तो वो उसका रेक्ट होता है कि वो आपको काटने के लिए दोड़ेगा। तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए और आपको न उसको बेट के देखना चाहिए। सांप को क्या कर रहा है। आपको ऐसे नुकसान नहीं पहुचाएगा जब तक आप उसके पास में रियक्ट मत करो कि वो आपके पास है। वो आप से दूरी बना के रखेगा और मलब सापो का यह कि वो कभी नीचाहिए का मैं नुकसान पहुचाँ इंसानों को क्योंकि इंसान उसका भोजन नहीं है तो इंसानों के पास नहीं आता लेकिन चुहें जो है वो अपने घरों में मिलते हैं और सापों का भोजन है चु है मेंडक और चुहां तो जंगलों में अब चुहें वगेरा कम पाया जाते हैं क्योंकि इंसान उसके खाने के लिए इंसानों के पास है अनाज वगेरा जो दाले वगेरा है चावल यह सब सीटी के अंदर है तो वह साप उनके पीछे आता है यह भी आप से जानना चाहेंग को मुख्य तो जो पहले जो फोन आते थे वह मैं है वन वी बाक से मिर को फोन आते थे फिर में उनके साथ जाकर रेस्क्यू किया करता था पर जैसे मेरा मुझा दीरे जैसा बढ़ता गया लोगों ने मेरे बारे में सुना तो लोगों ने मेरा नाम सर्च किया हो गेरा अब करना चालो कर दिया तो ऐसे करके फैस्बूग पर सब्सक्राइब करके काफी लोगों ने में से नंबर मांगे और उनको मैंने नंबर भी दिये हैं इस तरह से दीरे दीरे आपस आगे से आगे नंबर बढ़ते गए वाटसब के जरिये इस तरह से अभी बाड मेर में ऐसा है कि मेरे को काफी लोग जानते हैं और उसके अलावा अकबार में जो है एक दो दो बार न्यूज आई थी मेरी उस वज़े से लोग मेरे को पैचानने लगे और उनको लगा कि बाडमेर में कोई है अब हमें साप नहीं मानना चाहिए क्योंकि अभी कोई भी दिक्कत होती है साप हो जी उनको उन्होंने दो बार में गया था प्राश्रिक्शन देने लेकिन उनको इंट्रेस्टेड नी था नहीं आप जब जाते हैं अकेले पकड़ने के लिए तो चूंकि यह काफी विलूप्त होने वाली प्रजाती है तो जब आप वहां जाते हैं तो वहां कि लोग आपक उसके बाहर का जो होता है 50-60 km जो भी है वहां पर मैं अपनी पर्सनल बाइक लेके जाता हूं तो आपको लोग काफी याद भी करते हैं कि चलो सांप से बचा लिया दन्यवाज भी देते होंगे जी सर अभी इन सापों करते हैं क्या पकड़ने के बाद जी मैं पकड़ने के लंबा कोबरा जो साप है जो बहुत जहरीला भी होता है उसको आज पकड़ा है अभी तक पिछले दो साल में करीब 200 सापों को ये रेस्क्यू कर चुके हैं और वन्युभाग जहां नहीं पहुँचता वहां दीपक पहुँचते हैं इनका ये कहना है कि वन्युभाग ये लिखते ही मानने की जो मान सकता है उसको बदला जाए निश्चित तोर पर कोब्रा बचाने में अच्छा योगदान दीपक का भी माना जाएगा शर्त ये है कि प्रशासन और वन्युभाग इनको प्रोचसाहित करें और प्रशिक्षित करें लोगों को भी वन्युभाग की मार्फर से दीपक की साफ मानने से बहतर है साफ को बचाए जाए क्योंकि हर साफ जहरीला नहीं होता जैसे हर आदमी गलत या हर आदमी बुरा नहीं होता कैमरा प्रश्चन प्रकाश खत्री के साथ दुरुख सिंग राजप्रहित बाड़मे टाइम्स बाड़मेर झाल शुरुड़मेर